भगवान शिव का वरदान सौ साल की तपस्या के बाद किसी एक भाग्यशाली नाग को प्राप्त होती है जो नाग इसे अखंड अमरनात में आलोप करता है भगवान शिव उसको इच्छाधारी शक्ति प्रदान करते हैं लेकिन ये मनी यहां क्यूं? इसे तो अखंड अमरनात में होना चाहिए अंगणित नागों ने इस मनी को यहां से ले जाने की कोशिश की बगर असफल रहे कई सालों से ये मनी इस खंड हर में पैद है इस खंड हर के पहरेदार हैं बजीर और भोलू जिनकी नदरों से कोई नहीं बच सकता क्या इस धर्ती लोग पर कोई ऐसा जीव है जो इस मनी को इस खंड हर से निकाल कर अखंड अमरनात में आए करस। कर दो ये आपने क्या कर दिया, पंद्रा साल धर्ती में आलोग रहने के बाद, अज पहली बार अश्ट्वी के दिन बाहर आया था, भगवान शिव को प्रणाम करने के बाद, आपको प्रणाम करके भगवान शिव का वर्दान वो नागमनी लेने जा रहा था, जो उस तांत्रिक के पास कैद है, आपने आशिर्वाद देने की बज़ाए मेरी हत्या कर दिया, मुझे, मुझे बहुत बढ़ी भूल हो गई है प्रभू, मैं आपको देखकर घबरा गया था, मुझे ख्रमा कर दिजे प्रभू, ख्रमा कर दिजे, ख्रमा मांगने से मेरे प्रान वापस नहीं आएंगे, आपने ना खत्या का पाप अपने सर ले लिया, अब आपको ना घत्या की पाप से तभी मुक्ती मिलेगी, जब आप उस मनी को तांत्री के कैज से वापस लाकर मुझे जीवन दान देंगे, तभी मैं उस मनी को अखण नमनात के शिवलिंग में लोग कर सकूँगा, तब तक आप मेरे शरी को समहल कर रखे, और भाई कोई है, यहां सब्यारों की बस्ती कहां है, यहां से दूसरी पाड़ी के पीछे, और उस बस्ती के तांत्री का क्या नाम है, तकाल, आज से ठीक एक महीने के बाद नाग पंच मी है, उस दिन मैं तुझे सिद्ध करवा के, मैं त्रिकाल, त्रिकाल से त्रिकाल दर्शी बन जाऊंगा, त्रिकाल दर्शी नहीं, काल दर्शी बोल, त्रिकाल दर्शी नहीं, काल दर्शी बोल, तु न सिर्फ काल को देखेगा, बलकि काल के मूँ में जाएगा, जितनी जबान चलानी है, चलाले प्रताप, क्योंकि तु जानता है, कि ना तो मैं तेरी जबान काट सकता हूं, और ना ही तुझे मार सकता, अगर जबान कार दी तो मंत्रों चारण कौन करेगा और अगर मार दिया तो मनी सिद्ध कौन करेगा तेरा ये सपना कभी सच नहीं होगा सच होगा जरूर होगा कभी नहीं होगा सपने कभी सच नहीं होते हैं हम पिछले पंदरा सालों से तरीकाइच से आजाद होने का सपना देख रहे हैं तुम मजबूर हो और मजबूरों के सपने कभी सच नहीं होते मजबूर के आसुआ से डरो तरिकाल उनकी आहों से खाव खा हमारी आहित तुम्हें चला कर भास्म करतेंगी हाहाँ कर दो एवार प्रेंगा दोकर ना क्रीकाल की वक्ती में त्रिकाल की आग्या के बिना परिंदा भी पर नहीं मारता बोलो तुम कौन हो और यहां किसली आये हूँ मैं सदानन्द हूँ यहां वो मनी लेने आया हूँ वो मनी मेरे जीने का मकसद है उसे सिद्ध करके मैं त्रिकाल से त्रिकाल दर्शी बनूगा यानि के तीनों लोगों को देखने वाला बनूगा नहीं त्रिकाल, तुम त्रिकाल दर्शी नहीं बनोगे बलके संसार की नागजाती तुम्हारी दुश्मन हो जाएगी क्योंके वो मनी, शिव का वरदान है मेरा नाम त्रिकाल है 20 साल तपस्या करने के बाद मैंने ये तावीज हासिल किया है जब तक ये तावीज मेरे पास है नाग जाती मेरा कुछ नहीं बिगाड सकती मैं ही त्रिकाल दर्शी बनूगा, समझे त्रिकाल दर्शी, तो सिरफ एक है और वो है उपर वाला इसलिए वो मनी मेरे हवाले कर दो खामोश, तू ले जाने की बात कर रहा है रिकाल उस मनी के बारे में सोचने वाले को भी जिन्दा नहीं छोड़ता फेरो, इसे तुम नहीं, मेरा वजीर मारेगा वजीर! कत बchaमोश, झालुर मेरे कि भी प्रेमों तुम कर दूजby हrän मुम धिन हमाया फुम कर छूच कर रहे है बोले नाथ मेरी रक्षा कर मेरी रक्षा कर भगवान नाथ तेरी शक्ती अपार है बेटे बज़र वो मनी मैं प्राप्त करूँगा बाबा मैं आपको उस पाप से मुक्ति दिलाऊंगा नहीं बेटा मैं आपने स्वार्थ के लिए तेरा जीवन दाव पर नहीं लगाऊंगा दिककार ऐसे जीवन पर जो बाबा की काम ना सके बेटे मेरा जीवन तो आप ढलती हुई धूप है और तुम्हारा जीवन चड़ता हुआ सूरज आकाश की गोद में चमकने वाला सूरज अगर आकाश को उजाला नहीं दे सकता तो उसे राक कर धेर बनके पिखर जाना चाहिए लेकिन बेटे लेकिन वेकिन कुछ नहीं बाबा आपको मेरी कसम सिर्फ इतना बता दीजिये के वो तांत्रिक रहता कहां है बिजली ए बिजली मुझे तेरा हर्सी मज़ाग बिलकुल पसंद नहीं मैं तो खुरी इस्तान करने जा रही थी यह नगीना इतना गुसा अच्छा नहीं अपने बापो के राज में जितना गुसा करना है कर ले पती के घर जाएगी तो आठों पहर पिटारी में बंद करके रखेगा फिर देखोंगी तेरा गुस्सा अपनी बस्ती में कोई सपेरा नहीं जो इस नागिन को अपने बस में कर ले हाँ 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 लगता है तुझे बस में करने के लिए कोई सपेरा बाहर से आएगा कौन है ये कितना सुन्दर नौजवान है हाँ किसी राजखराने का खौर लगता है हाँ अरे हाँ क्या कर लिए देख उसको क्या हुआ लगता है इसकी हड्डियों में ठन समा गई है भाईया कहते हैं ऐसे मौके पर मूखी भाप देने से गर्मी आती है भाप रे फिर देना अपने मूखी भाप नाना मैंने देने वाली हाँ टूटी तुटी तुटी लगीना इसे तो अभी तक होश नहीं आया इसे भाईया के पास ले चलते हैं पाने बेहते हुए जा रहे थे नगीना ने तुम्हे बचाया और यहां तक लेकर आई तुम्हारे मूगी भाप अभी तक मेरे जिसम को करम कर रही है। तुम्हारे होटों का सपर्श अभी तक मैं अपने होटों पर महसूस कर रहा हूं। इसका मतलब तुम होश में थे? तब होश में था, मगर अब होश में नहीं है। वेज्जी बहुत बहुत शुक्रिया अब मैं चलूँ देखो प्रदेशी अभी तुम सहत मन नहीं हो दो-चार दिन यहां रुक कर आराम कर लो फिर जहां जारा चाहो चले जारा वेज्जी यह लड़की कौन थी यह यह अपने तरिकाल की बेटी नगी न ओ तीर ठीक निशाने पर बैठा है इसी के जरीए मैं मनी तक पहुंच सकता हूं कि शाबाज जंगी हर साल की तरह इस साल भी मैं त्रिकाल तुझे अपनी बस्ती का सबसे बड़ा लट हैद गोशिद करता हूं मांग दो तुझे मांगना है मेरा यह इनाम आप पर उधार रहा त्रिकाल वक्त आने पर मांग लूगा ठीक है जैसे तुम्हारी मर्जी अच्छा गुरू वक्त आने पर मांगों क्या तुम्हारी इस बस्ती में मांगने के लिए एक ही तो नग है यानि कि त्रिकाल की बेटी नगी ना हाँ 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 गुरू क्या मैं यहां रह सकता हूं बेटी क्यों नहीं मगर यह तो सपेरों की बस्ती है तुम यहां पर आयकर क्या करोगे मैं भी वही करूंगा जो यहां के लोग करते हैं यहां के लोग तो जहर बेशते हैं और तुम्हें तो सांप पकड़ना भी नहीं आता आता तो नहीं लेकिन मैं सब कुछ सीख लूँगा वेजी तो फिर ठीक है मैं तुम्हें त्रिकाल से मिलवा देता हूं क्योंकि उसकी मर्जी के बगार यहां कोई नहीं रह सकता जो नहीं नाग पकड़े हैं उनका जहर निकाल लेना कुछ त्रिकाल वह जी आप कहिए क्या बात है त्रिकाल यह प्रदेशी है बिचारा भुटकता भुटकता यहां पर आ गया है और अब अपनी बस्ती में रहकर हम लोगों का काम सीखना चाहता है हम वह तो ठीक है नाजवन लेकिन काम बहुत मुश्किल है हम तो सपेरे हैं और तुम्हें तो बीन बजाना भी नहीं आता होगा कहीं किसी नाग ने दस लिया तो क्या होगा तो क्या बचाने के लिए आप जो हैं है शाबाश ये सांप पकड़ने का धंदा है परदेशी कोई पतंग की दोर नहीं जो हाथ बढ़ाया और पकड़ ली तो क्या हुआ तुमने क्या मा के पेट से पकड़ना सीखा था जैसे तुमने सीखा था वैसे ये भी सीख जाएगा मैं सिखाऊंगी इसे तो फिर ठीक है इसके रहने का प्रबंध कर दो शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद है पानी पानी तो क्या मैं तुम लोगों को अमरित के घूट पिलाता हूँ बस एक बार एक बार मेरी बात मालनों वो मनी सिद्ध करता हूँ मैं पयास से तडप तडप कर मर जाओँ गाँ लेकिन तुझ जासे पाभी के लिए मनी सिद्ध नहीं करूँ गाँ नहीं मैं तुझे मरने नहीं दुलगा मैं पानी लाता हूँ ये लो पिला इसे पिला पिला हुआ है कि ऐसे जुनम्मत करो थिकान तरफ टंगे मोगे नहीं सिर्फ तडपोगे एक रात और फ्यास से तडपोगे दो ऊच अपने थिकाने आ जाएंगे कल मेरी बात मान जाओंगे तम क्या हुआ मुझे अपनी मौत का गम नहीं है त्रिकाल लेकिन मैं अपने पती को पानी के लिए तरपता हुआ नहीं देख सकती तो फिर क्या आसू पिलाएगी अपने तू पती वरता नारी की ताकत से वाकिफ नहीं है त्रिकाल एक पती वरता नारी अपने पती की प्यास बुझाने के लिए रेगिस्तान से भी पानी के चश्मे निकाल सकती है रेगिस्तान तो बहुत दूर की बात है पहले इस कच्ची जमीन से तो पानी निकाल कर दिखा फिर मैं तेरी शक्ति को मानूंगा इले कर दूर कौर कर दोग। एंद र Around ठाओ प्री.. प्लि नाओ जे घलनिंग हुई प्यूटिए रहाओ कि अब्लाइब कि अप्राइब कि अदुधित कि अगेंगे अगेंगेंगे तुम्हारे यहां महमानों के रास्तों पर फूल बिछा जाते हैं। हर महमान के लिए नहीं, कुछ खास महमान के लिए। महमानों से इतना मौच्छा नहीं। महमान हमेशा जाने के लिए आते हैं। और फिर परदेशी पर कभी विश्वास करना भी नीचाहिए। पंची एक डाल पर, नदी का पानी एक घाट पर, रंता जोगी एक ठिकाने पर, और परदेशी कभी एक जगा पर निक धरते हैं। अगर मेरे परदेशी में पंची बनकर उनना चाहा, तो मैं अपनी नैनो की कटारी से उसके पर काट दूँगे। नदी का पानी बनकर बहना चाहा, तो मैं अपनी मोहबत का बांध लगा दूँगे। अगर में आप दूँगे। भूलू, पहरेदारी पचो करने रहना। आप चिंता मत कीजिये तरीकाल, भूलू के होते वेए आप परिंदा भी पर नहीं मार सकता। मैं वो नाग हूँ, डसता हूँ तो फुनकारता नहीं, चलता हूँ तो जमीन पर अपनी लकीर नहीं छोड़ता। इसलिए तो तुझे खंडरात की जिम्हदारी सौंपी हैं। कर दो तो तुझे जिम्हदारी सौंपी हैं। हुआ आज सुख़ा कर एफ कर दथका कर दो हुआ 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 है अंधेरा कितना भी गहरा क्यों न हो चोर पहरेदार की निगाहों से नहीं बच सकता चोर कौन चोर तुम जो खंडरात की मशालें बुजाते वे यहां तक आये हो बताओ तुम यहां किस मकसद से आये हो अगर ना बताओं तो तो मजबूरन मुझे तुमें त्रिकाल के पास ले जाना पड़ेगा वो तुमसे अपने आप सब कुछ पूछ लेगा तुम मुझे त्रिकाल तक नहीं ले जा सकते तुम शायद मुझे जानते नहीं मैं वो नाग हूँ तसता हूँ तो फुनकारता नहीं चलता हूँ तो जमीन पर अपनी लकीर नहीं छोड़ता पुमसे प्रूबता कर दज rushed दो फखे Post कर दो कर दो दोए球 कर दोए should कृ मैज़ अई लडि Clay, लडि लड़ औन == लडिर लड़ी बदे लup ç लेए vosख? लडिर będą लाक कि लुभ हरे लड़ी लड़ी से अो लड़ी से ओ lapBooks लड़ Schritt लड़ी enzyme वाओल वाज़ पाल नगी है है हाँ हाँ अ अ हाँ है तो नहीं बताएगा कि तो खंडरात में क्यों गया मुझे तो पहले साइशक था तरिकाल कि ये परदेशी इस बस्ती में किसी तो तू अपना वो खास मकसद भी नहीं बताएगा जिसने त्रिकाल के साथ धोका किया वो इस दुनिया में जिन्दा नहीं रहा खेरो बापू कहीं ऐसा नहों आपके हाथों किसी बेकसूर का खून हो जाए ये तो क्या कह रही है बेटी मैं ठीक कह रहे हूं बापू मैं अपनी जोपड़ी में सोई हुई थी कि भोलू वहां आया और मेरा मुझ बंद करके मुझे वहां से उठा ले गया मेरी चीक सुनके पर्देशी वहां आया और मुझे भोलू की चंगुल से अजाद कराकर मुझ से कहा अगर किसी ने देख लिया तो तुम्हारी इज़त मिटी में मिल जाएगी नगीना के बयान से प्रमानित होता है कि अपनी काली कर्टूत के कारण भोलू मरा पर्देशी ने त्रिकाल की बेटी की इज़त बचाई है इसलिए मैं निकाल ना सिर्फ पर्देशी को मुक्ष करता हूं बल्कि भोलू के स्थान पर खंडरात का पहरेदार भी नियुक्ष करता हूं मेरा रास्ता छोड़ों छोड़ दूगा पहले ये बता कि तुने जूट बोलकर उस पर्देशी को क्यों बचाया क्या संबंध है तेरा उससे तुम कौन होते हो पूछने वाले मैं तुम्हारा होने वाला पती हूँ क्या जोरदार आवाज थी थपर हो तो ऐसा मदा आ गया मदा आ गया फिर शुरू बैजी तुम यहां क्या लेने आये हो बिजली मेरी दाहिनी दाड में सक दर्द है मुझ खोलो दातुन तो किया करो निकालने पड़ेगी अरे बैजी क्या किया मेरी बाईदार पे दर्द था आपने दाहिनी दाड निकाल दी नहीं नहीं वह क्या वह जो कीडा था ना कीडा वह इस दाड पर बैठकर तुम्हारी उस दार को खाता था इसलिए इसको निकालना बहुत जरूरी था अरे पर बैची बहुत दर्द कर रहा है बिजली से कहिए ना अपनी महेकती हुई सांसों से अपना आचल गरम करके मेरा गाल सेख दे अपना निकल रहे है जा प्रदेशी मैं तुमसे यह नहीं पोचूंगे कि तुम्हें ने भॉलो को क्यूं मारा जंगी को जूटा साबित करके, मैंने तुम्हें त्रिकाल की तलवार से तो बचा लिया, लेकिन जंगी की लाठी से नहीं बचा सकती। पर्देसी, तुम ये बस्ती छोड़ के कहीं दूर चले जाओ। मैं तुम्हारे जुदाई का गम ये सोच के बर्दाश कर लूगी कि मेरा पर्देसी जहां भी है, सलामत है, मेरा है, अपनी नगीना का है, पर्देसी तुम चले जाओ, चले जाओ, चले जाओ। हमने तुम लोगों को इसलिए बुलाया है कि कल सामो एक सगाई का उत्सव है, पसंद किया हुआ लड़का लड़की के कलाईयों में चूरिया पहनाएगा, नाक पंच्वी के बाद उनकी शादी कर दी जाएगी। पर्देसी! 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 आखिर तुम अपनी नगीना को छोड़के चले गए ना? नगीना? अपनी नगीना को छोड़कर हम कैसे जा सकते हैं? पर्देसी, कल हमारे सामोहिक सगाई का उत्सव है। तुम भी वहाँ आना। सामोहिक सगाई? हाँ! जो लड़की जिस लड़की को अपना वर्चुनना चाहेगी, वो लड़की को अपनी चूड़ियां देगी। लड़का चूड़ियों को लड़की की कलायों में पहनाएगा और फिर नागपंचमी के बाद उनकी शादी हो जाएगी। तुम जरूर आना पर देशे. मेरे कलायों में चूड़ियां पहनाने जरूर आना पर देशे. करेंगे का लुए नह नहा करेंगें दिवर करेंगें देला करें कि बडिब दो पर उन्द करेंचे झाल ब़ पर विल अिल कि बाल प्याँ प्या प्या झाल वाल प्या लाल कि अजब त्याँ लोल हॉव़़ ख्याँ बिजली, बहना, इन समय में तो वही है, जो मावली में है, इन में से कोई चुन लो, बिजली ठेहरो, त्रिकाल, आप अभी भी मेरा एक इनाम उधार है, जिसे मैं आज मानता हूँ, और वो है आपकी बेटी नगीना, त्रिकाल की बेटी कोई वस्तु नहीं, जो इनाम में दी जाए, हमारी बस्ती के रिवाज के अनुसार, हर लड़की को अपना वर चुनने का अधिकार है, और ये भी तो रिवाज है त्रिकाल, कि अगर कोई लड मुकाबला करना पड़ता है, पूशो पर्देशी से, क्या वो मुकाबले के लिए तयार है, बोलो पर्देशी, तयार हो, बोलो, तयार हो कि नहीं, जी, पर्देशी, चंगी बहुत बड़ा लठेट है, हमारी बस्ती में उसकी लाठी की ताब कोई नहीं हिला सकता, मगर तुम, तुम मेरी उम्मीद मत तोड़ना, मुकाबला जीत कर, मेरी सूनी कलाईयों में चूड़ियां पहनाना, वरना, मैं सारा जीवन विध्वा के रूप में बिता दूँगे, तुम्हारे अलावा, किसी के हातों से चूड़ियां नहीं पहनूँगे, मुकाबला कल आरम भोगा, यूड़िय व्यीव टुम्हारे शोड़ियां प्ट ले थ對। र्पोड़ियैं भी शोड़िय व्यीव काबला के रोड़ियां प्ट बलादार music झाल अजिए झाल हुष हुआ हुआ हुआ! झाल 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 कर दो! कर दो! कर दो! कर दो कर दो कर्दा दो कर दो पातलो है पेटी नगीना कि सगाए कि पूँ कि सेज़ाई नटार कि स्थेश चर्णनओन भीकर चल्व firm और4 झाल पाल करो दो करो डो आप दो प्योज़ प्योज़ एक शन्योज ऩॉज़ नियांता प्योभर श्योज़ नियांता है एक झाल झाल कर दो हुआ है he आप है कॉन और अब बड़े कर अब मैं तो आफ ही से मिलना आए था ना मुझसे हां मुझसे क्यों कि ना आपको अब गुरू बना लिया है। गुरू? हाँ. अरे, मुझे गुरू बना के क्या करोगे? नहीं, नहीं. ना मैं सपेरों के गुन जानता हूँ, और नहीं अयुरुवेट के? नहीं, ऐसा ना कहिए. आप में तो सबसे बड़ा गुन है, प्रेम गुन. देखिये न, बस्ती में आये हुए आपको चार ही दिन हुए, और आपने बस्ती की सबसे अच्छी कन्या पटा ली क्या? मेरा मतलब है, सबसे अच्छी कन्या को अपने प्रेम जाल में गुन लिया और एक मैं हूँ, जिसने बगएर बिमारी के पिछले पाँच साल से बैच जी की गोलियां खा खा कर अपनी सहत बिगाड ली है लेकिन अफसोस, बिजली को नहीं पटा सका गुरुजी, कोई ऐसा उपाई बताईए, ताकि बिजली इस खंबे की हो जाए, मैं तुम्हारा ऐसान कभी नहीं भोलूँगा तुम बिजली से शादी करना चाते हो, तो तेरे बारे में कुछ सोचना ही पड़ेगा कान ला अरे वा, वा, गुरुजी, धन्या हो, सन्यचे कर, सन्यचे कर, धन्या हो, गुरुजी, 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 धन्या हो, आत्मा अत्या कर ली यह क्या हो गया जो भी हुआ अठाए हुआ क्या भेना लाश कहां है उसकी उस बेचारे की लाश बस्ती के पीछे पड़ी है महाबली लेकिन तू कहां चली है दब्बा महाबली अगर मैं जानती तू मुझसे इतना प्यार करते हो में लंक जान भी करते हो है तुमारा दिल कभी नहीं तोलती महाबली कभी नहीं तोड़ती आखी खोलो महाबली आखी खुलो आपकी गोल पावेल है पहले है यह जो होना था सो गया अब रोने से क्या पाईडा अब इसकी मिट्टी और खराब क्यों करें मेरे अजयाम से तुम बस्ती वालों को बुछाए ताके जल्दी से इसका अंधिन सभिंद सिज्टार कर दिया जाए बैनाश्य वट्देश्ट बस बिच्छरा प्रेम लोग में मरा है, अर्थी उठाकर इस प्रेमी की और बदनामी ना की जाए, बेटर होगा, मिट्टी का तेल डालकर इसे यही जला दिया जाए, शायर तुम ठीक कह रहे हो, जा बिटली जा, जा बेटा, घर जाकर मिट्टी का तेल लिया, नहीं, घर जाने क क्याए, यहीं कोई ज़रत नहीं है, मिट्टी का तेल और माच्छिस में लाया हूँ, शाबच पैटा, शाबच, शाबच, ओम थिमुर्दाय अगनी, फच्या है, ओम, भॉल, उम, कख्या है, आपकई अधाने म?! तु समझती नहीं बिजली ये नाटज मैंने नहीं किया था इसले करवाय था चोड से कहा चोरी कर और साहुकार से कहा राध पर जाता रहे इसले कर आप साहुकार चाग उठा है तुम्हारे इस प्रेम रोक की दवा मेरे पास है अच्छा जल्दी यह लो पुड़ी जब पुझली तरी हो जाएगी आच्छा आपकी और भी एक बहन है हाँ है जो तुझ में चड़ चुकी है अरे मर गया है अरे यह क्या पुझली गुरु जब से यह परदिशी आया है उसने तो तुम्हारे लुटियर डुबो दी नगीना पर आंस लगाए बैठे तो तुम और सब्सक्राइदारी का हकदार मैं हूं मैं ऐसा मैं हर्गिस नहीं होने दूंगा हर्गिस नहीं कि जा पनियर और उस पर देशी को खात्म करते कि गुरु अब तो तुम्हारा गाम होई गया समझो कि अज़िए नगीना नगीना तेरे पर देशी को मारने के रिए जंगी ने फनिया नार भेजाए तो उसे बचा ले नगीना जल्दी से बचा ले तो भागती कहा है बुलबुल, मैं परदेशी की चीख सुनने के लिए यहां खड़ा हूँ, तु भी सुन! शेरा, जाके देख, फनियर अपना कामगर के वाबस क्यों नहीं आया, जल्दी जा, अच्छा गुरू, मैं भी देखके आता हूँ, अच्छा दारी नागिन, अक्सर यहां आती हूँ, त्रिकाल को डसने के लिए, लेकिन उस दांत्रिक ने अपने आसपास की जगह, मंत्रों से केल रखी है, इसलिए उसे डसने में नाकाम्याब रहती हूँ. आप त्रिकाल को क्यों डसना चाहती हैं? क्योंकि मुझे वो मनी चाहिए, लेकिन वो मनी तो मुझे भी चाहिए. मैं जानती हूँ, मगर वजय नहीं पूछूँगी, उस मनी को यहां नहीं रहना चाहिए, क्योंकि आने वाली नाक पंचमी को त्रिकाल उसे सिद्ध कर जो इस संसार के लिए अनर्थ सिद्ध होगा. इसलिए मैं चाहती हूँ, कि तुम और मैं मिलकर मनी को प्राप्त करें. कोई आ रहा है, इस से पहले के कोई तुम्हें देख ले, तुम यहां से चली जाओ. सुनिये, आप इतना बताइए, अगर मैं आपसे मिलना चाहूँ, तो कहां और कैसे मिलूँ? यह तो पत्थर लो, जब भी मेरे जरूरत पड़े, इन्हें आपस में घिस लेना. मैं जहां भी होंगे, तुम्हारे पास पहुंच जाओंगे. तुम्हारे फनेर को तो किसी न मार दिया? क्या? अधिसु खबरदार, आगे बढ़ने की कोशिश मत करना, कौन है? नहीं, त्रिकाल. शमा करना त्रिकाल. नहीं, नहीं, हमें खुशी हुई, कि तुम्हें इतने चकनने पहरे दार हो, बस ऐसे ही पहरे देते रहना हमेशा. जी. जी. कि इतने जहीं, जी. कि नहीं, तो कि बड़ने जहीं. कि कि तुम्हें. कि तुम्हें के एतना, कि दुम्हें. कि अ. कर दो हुआ है झाल महापली, तुझे रगड़ने का ऐसा नुस्खा तयार करूँगा मैं कि तु हमेशा हमेशा के लिए मेरी बेहन बिजली को भूल जाएगा दूद का कटोरा हो, मिति का कसोरा हो, कसोरे में तु उठे जाग, उठे जाग, वो साफ मेरे बोर भाई, उठे जाग वेट, वहाँ तेरी बहन बिन बिहाए लेटी है और तु यहाँ लंबी दान के लेटा है वेट, वेट दाना कर तेरे मुँपे रगड़ूंगा, मैं ऐसा रगड़ूंगा कोई भूत नहीं हूं माय तो देव हूं देव कौन सा कप्रिल देव काम रूप काम रूप काठ मंडू वाले कटी मुंडी कभी काठ मंडू गये हो पहली वजाई यह और दूसरी वजाई यह के मेरे भक्तों ने मेरा प्रचार नहीं किया और बगार प्रचार के कलाकार तो क्या देवता भी गुंनाम हो जाते हैं प्रभू फ्रभू प्रभू बताजे मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूं हमारी सिवा करने वाली तो जल्दी से जाके अपनी बेहन का ब्यार अचा के पुन्य कमा गंगा नहां और अपने सर से शनी हटा लेकिन प्रभू मैं मुझबूर हूँ कि हमारी बिरादरी में दूर दूर तक कोई भी योगिवर ही नहीं मुर्क महा मुर्क आखे होते हुए भी महा बली तू अंधा है तुमने शायद महा बली को गौर से नहीं देखा तुम्हारी बेहन के लिए वही सबसे योगिवर है महा बली वह तो बिल्कुल उन्लुका पठा है और उपर से उसको हिच्की की बिमारी भी है अगर मेरा बस चले तो हिच्की के साथ साथ उसकी सास भ वाद लेगा महापली जोर फरेभी तो के बाद तेर जा अरे नहीं अरे नहीं नहीं अरे नहीं मैं अरे नहीं मेरा हाथ उठ जाए अरे तॉरे मीन हुपकी जा जहाँ बहन तुम मैं यह पताने आई हूँ कि नाक पंचमी को सिर्फ पंदा दिन बाकी है तुम फिक्र मत करो बहन मैं कोशिश करूँ कि नाक पंचमी के पहले-पहले मणी हसल कर लो पीन की आवाज आर ये बहन लगता है तुरिकाल को तुम्हारे जिसन की बू आपी है इससे पहले के वो यहां आए तुम यहां से चली जाओ अपलार कर दो आरे बहां पंचमी क को तुम उर्पले करतम आए तुम पंछा तुम लोगे थाज़ झाइए रहां बहां से चक 1 अंए्र नचसे जाओे जाख तुम्हां जाँ कि मैं कहां आ गए है कौन मोहिनी मोहिनी कहीं आप वही इच्छादारी नागिन तो नहीं जिसने मेरे परदेशी की जान बचाई थी हाँ पर तुम कौन हो मैं थ्रिकाल की बेटी नगीना तुम उनकी बेटी हो आप इतने परेशान सी क्यों लग रही हैं तुम्हारे पिता मुझे कैद करने के लिए मेरे पीछे पड़े हैं चाहो तुम मुझे पगड़कर तुम उनकी मदद कर सकते हो और चाहो तुम मुझे बचा सकते हो एहसान करने वालों को तो नाग भी नहीं डस दे हम तो इनसान हैं आपने मेरे परदेशी की जान बचाए थी ना उस एहसान का बदला मैं अपनी जान देख कर भी नहीं चुका सकती इसते पहले कि बापो यहां आ जाएं आप मेरे पिठारी में आ जाएए सबसाओ अ बालों की जाएए कि अधने में जाएए सबस्साओ एह वालों आएए हुआ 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 है बिजली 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 मैं माला माल हो जाओंगा दुनिया मेरी पपी लेगी बिजली की पपी कौन ले रहा है शायद मैं अपनी दवा की खुशी में पागल हो गया हूँ बन गई बन गई बिजली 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 क्या बात है ऐसे क्यों हस्वे हो जल्दी बोलो मुझे मंदिर जाना है अरे मंदिर को छोड़ और यह देख मैंने एक ऐसी गोली मनाई है कि एक खाने से आदमी फिर से जवान हो जाता है जवान हो जाता है लगता है मुझे तरी आँखों के लिए कोई दवाई देनी पड़ेगी गोली यहां और तू वहां देख रही है गोली क्या हो यह गोली को मैं यह कह रहा था कि यह गोली खाने से आदमी जवान हो जाता है एक गोली खाने से अगर आदमी पचंश साल की उमर का अगर ऑед पटालिस का हो जायेगा फमाल करती हो अभी तुमारी तीसरी भाबी आ किसी राज-कुमार से राज-कुमारी की तरह कर दूंगा और तुहारी तीसरी भाप बिजली, बिजली जाने कहा जनी गई यह आपने क्या कर दिया अगर संग्ष्यत में कहा जाए तो मैंने मन ही मन तुम्हें अपनी धर्म पत्नी मान लिया है अब तुम्हे स्विकार हो या नहो यह सब तो ठीक है लेकिन जितना प्यार मैं आप से करते हूं उतनी ही नफरत भाईया आपके हिजकी से करते हैं और उनके आशिरवाद के बगएर ये शादी तो अधूरी रहेगी कोई बात नहीं तुम्हारा अर्धांगना होने के नाते मैं ही अशिरवाद ले आता हूं हाँ तुम यहां क्या कर रहे हो बैजी मैं आसे आशिरवाद लेने आया हूं मुझे आशिरवाद दीजिये कि मेरी पतनी अखंड सब्हाद के वति रहे अरे अवश्य पुत्र अवश्य लेकिन ये आशिरवात तो तुम्हारी पत्नी को लेना चाहिए, तुम क्यों ले रहे हो? क्योंकि वो आपके पास आने से डर्ती है, डर्ती है, मुझे हैं, क्यों? मैं भूत हूँ, यमदूत हूँ, चलाद हूँ, कसाई हूँ? भाई हूँ, भाई हो, किसका भाई? लड़की की. आचाचा. कहीं तुम्हारा इशारा, बिजली की तरफ तो नहीं है? बैजी, अगर मैं कहूझ कि, मैंने बिजली से शादी कर ली है, तो… तो मैं तुम्हे जान से मादा लुगा! अगर मैं कहूं कि बिजली ने मुझसे शादी कर लिए तो तो इसमें फिर मैं क्या कर सकता हूँ तो इसमेरी नहीं है लेकिन भाईया इस वक्तु है क्या तुम लोग मुझसे पूछे बिना सुहाग रात भी मना रहे हो और तुम यहाँ पक मेरा आशीरवाद लेरी आए हो कि बिजली और गुली बैजी को कहते सुना था कि गुली से ताखत आती है अरे नहीं नहीं सुहाग रात का मामला है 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 तो यह जाए है यह जमीन इतनी करीब कैसे आ गई है अरे ये च्छत इतनी ऊपर कैसे हो गई खमाल है अरे ये बोतल इतनी बड़ी कैसे हो गई फैर छोड़ो बिजली मेरा इंददार कर रही होगी अरे बेटे तुम यहां क्या कर रहे हो निरलच में शरम अपने पती को बेटा कहती है तुम महाबली हो हां मैं महाबली हूँ तुम्हें क्या हो गया हूँ अरे होना क्या था तुम्हारे भाई की बनावी पांचों गोली मैंने खाली और अपनी उमर से 25 साल चोटा हो गया क्या बिजली बिजली उटना बिजली अरे मुबारको बेना मैं मामा बन गया मैं मामा बन गया पूरे गाओ में मिठाईयां बटवा दो शेनाईयां बजवा दो लेकिन एक ही रात में बच्चा वो भी इतना बड़ा और उपर से मुच्छी वाला अग् यह बच्चा नहीं है भाया यह तो आपके बहनोई साब है बहनोई इतना चोटा मामली नहीं हो सकता क्या बहनोई हाँ साले साहब आपकी बनाई हुई पाच गोली मने एक साथ खा ली क्या मेरी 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 इतने कीम्टी गोले खागा तू पॉस्दिल क्या करूं उलो का पठा कवीना साला इसने तो धोके से मरी बेहन के साथ शादी की और उपर से मेरी पच्चिस-पच्चिस हजार की कोलें खा गया ऐसा मज़ा चखाऊंगा इस सिंद्धी पर याद रखेगा लेकिन बहना तुम बिलकुल सिकर मत करो मेरे पास इन गोलीयों की कार्ट है अगर मैं इसे एक गोली देदूना तो ये फिर से जवान हो जाएगा नहीं नहीं मुझे नहीं मुझे नहीं खाना गोली तुमारी बहन की गोद में मैं बहुत खोश हो है नहीं अबिख चुबह लेकिन मेरी बहें किती नाखुश है इसके बार मैं सोचा है कभी मुइ में? अरे बिदमाश ये तुने क्या किया? मेरा वार मुझे बिचला किया? वस्ताय। कि पालबोटी रिया। हाई। एलम। ही। पागवाड। क्यो है। माइय। भाल। माइय। शाली। मैं जानने था hav तू कोई न कोई हरकत करेगा इसलिए मैंने तुझे पहले ही भूख मारकर गोली खिला दी हाँ चलो जल्दी से मुझे गोली कहिलाव या कि मैं पहले जैसा साउ ऐसा हो जाओ चलो जल्दी करो लीजा ठेहर जा बतमाश ठेहर देती हुई अरे बतमाश कहती मुझे साली चला जली करो गूली है जमाल गुटा देखा मेरी जायन महाबली तु तो बड़ा बाका चैला है रे अब सुमझ में आई कि बिजली तुझ से क्यूं जान देते है अब तू भी कोई गोली खाले और पहले जैसा था वैसा बन जहां का चला हा उसके कोई ज़्रवरत नहीं तब को हम दोनों बहनें मिलकर दरे साथ ही रहेंगी नहीं और बाद नहीं बद नहीं बद नहीं मुझा गहां बिजली के साथ ही कुश्यू है न उस क्या है जो मुझ मैं नहीं है बेटी में जहर बेचने शहर जा रहा हूं दोचार दिन में लोटा हमाँ अपने खायल है जी बापू आप चिंता मत कीज़ेगा जल शेरा जी तरगाई तुम उस मनी तक नहीं पहुच सकते बेटे उस दुष्ट दांतरिक ने मनी की आसपास की जगा को अपने मंतरों से कील रखा है आप कौन है बाबा मैं उस तरिकाल का कैदी हूं बेटे कैदी क्या आप रात किया आपने मेरा आप रात ये है कि मैं मनी सिद्ध करने के मंतर जानता हूं और ये है मेरी पत्नी लेकिन तुम यह मनी लेने क्यों आए हूं बेटे नागेश्वर नाम के एक नाग की हत्या का पाप मेरे धर्म पिता पर आगया है नागेश्वर? भूल से उनके हाथों से उनकी हत्या हो गई अब इस मनी से ही उन्हें उस पाप से मुक्ती मिल सकती है तो अब वो मनी मुझे ही सिद्ध करने पड़ेगी त्रिकाल की कैज से छूटेंगे तब ना? जालिम कितना ही ताकतवर क्यों न हो वो भी एक ना एक दिन मौत के मुझा निवाला बनता है आदमी का जिस्म क्या है? चंद सांसों का मकां खून का गारा है इसमें इंट इसमें हड्डियां मौत की पुर्जोर आंधी इस से जब डकराएगी पेख लेना ये इमारत तूट कर गिर जाएगी ऐसे तो कई सालों से मैं इस मंदिर का पुजारी हूँ कभी कबार कोई मनुश्य दर्शिन करने आता है पुजारी जी इतना अच्छा मंदिर होते वे यहां कोई दर्शिन करने क्यों नहीं आता इस मंदिर की मान्नेता है के भगवान शिव एक बार यहां पधारे थे तब से हर नाग पंच्वी के दिन सरफ नाग जाती ही दर्शिन करने आती है मनिश्य नहीं आते अच्छा मैं चलता हूँ आप लोग दर्शिन कीजिए अच्छा जी अरे अपने वीटा शाम का है वो देखो फूल चुन रहा है ओम नवाख शिवाए भाइसाब आप इतने घपराय हो क्यों है मेरा नम नागिश्य है मैं एक इच्छाधारी नाग हूँ क्या मेरे पीछे एक सपेरा पड़ा हुआ है मेरे पास बगवान शिव का वर्दान ये मणी है वो इस मणी को सिद्ध करके तरकाल दर्शे बनना चाता है आप आप ये मणी रख लीजे मेरी अमानत समझकर रख लीजे आज से ठीक 15 साल के बाद ये मणी नाग पंचवी के दिन सिद्ध होगी मैं धर्ती में आलोप होने जा रहा हूँ 15 साल के बाद आकर अपनी अमानत वापस ले जाऊँगा अगर इस पीच मुझे कुछ हो जाए यह मैं मर चाओं तो आप ये मणी सिद्ध करके अखंड अमरनात के शिवलिंग में आलोप कर देना लेकिन ये मणी सिद्ध होगी कैसे एक छोटा सा मंत्र है जो मैं आपको बताता हूँ आप पिसमंत्र को एक लाग बार बढ़कर आउटी देदे ना ये मणी सिद्ध हो जाएगी अच्छा तो वो मणी तेरे पास है ला वो मणी मेरे हवाले कर दे नहीं ये नागेश्वर क्या मानत है आज से पंद्रा साल बाद ये मणी उसे लोता नहीं है पंद्रा साल तो वो जिंदा भी नहीं रहेगा मैं त्रिकाल उसे मार डालूँगा छील लो मनी इसके आथ से क्रिकाल क्या है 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 जुट है हुग है है आद है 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 हुण हुट है इसंब नियुक्त की इयुक्त अब जिदorship egna मंत्र भी बटा दे हरगिस नहीं मैं वो मंत्र तुझे कभी नहीं बताऊ अगा। नहीं बताएगा। तू मेरी ताकत को नहीं जानता कि कितना जालिम हूं मैं। जालिम कितना भी ताकत पर क्यो ना हो, एक ना एक दिन वो मौत के मूख आने वाला ज़रूर बनता है. ने चलो इसे! ने, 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 चलो! ने चलो! ने चलो! बेटे! क्या हुआ? आओ, आओ मेरे पास! क्या हुआ? कौन हो बेटे? रो क्यों रहे हो? चुपो जा! चुपो जा मेरे बच्चे, चुपो जा! कौन ही तुम्हारे बाबु? बाबु! क्या हुआ पिता? मैं कितना खुश नसीब हुआ कि मुझे आप लोगों की दर्शन हुए और कितना बदनसीब कि आप लोगों के सामने खड़ा हूँ ना बाब के खून ने जोश मारा क्या? और ना मा के तूदने क्या? क्या तुम हाँ मा? मही तेरा बेटा शाम हूँ शाम शाम मेरा बेटा हमारा बेटा शाम है शाम मा? पिता जी मनी प्राप्त करने का कोई बड़ बताईए जिससे मैं आप लोगों कोई स्कैट से और अपने धरम पिता को पाप से मुक्ति दिला सकूँ जब तक तरिकाल जिन्दा है यह नहीं हो सकता बिटा उसकी मौत के बाद ही उसके मंतरों की शक्ति खत्म हो जाएगी और तब ही तुम मनी प्राप्त कर सकते हैं तो समझ लीजे पिता जी के तरिकाल कल का सुरज नहीं देख सकेगा करहां कर दो कर तरिक टुम कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 शाबाश परदेशी, मुझे मालूम था एक दिन तु यही करने वाला है, अब तु जिन्दा नहीं बचेगा, और तुझे मैं नहीं मारूँगा, तुझे मारेगा त्रिकाल. जिस रास को बचाने के लिए मैं भूलू को मार सकता हूँ, उस रास को बचाने के लिए मैं तुझे भी, तुझे भी! कर貌 बचाने के लिए मैं डोंके लिएमने सकाने के लिए मैं खाय। तुझे डियाओищ के लिए चर्व बा définफ लिए मैं ले की बजके लिए मैं तुझे खाय। झाल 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 कहों भईया मुझे क्यों याद किया हमारे रास को जंगी जान चुका है वो मुझसे बचकर पता नहीं कहां छुप गया है तुम इच्छाधारी हो उसका पता लगा सकती हो अगर जंगी ने हमारा रास त्रेकाल को बता दिया तो हमारा मकसद धूरा रचाएगा वो जहां पी छुपा होगा मैं उसे खोज निकालूगी ये रात उसकी जिंदगी की आखरी रात होगी वहा हमारी वहा हमारी प्र उलाओ मी मीरवटी ये वहा हमारी वहा हमारी झाल दो, झाल झाल कर जह दो भौट सबस्कान हो तॉट कर दो अढम कर दो टो तॉट कर दो देश्ट कर दो कर दो कर दो कर दो अजसे अजए। कौन हो तुम मोहिनी इच्छा धारीन नाकेन क्या करने आई हो यहां तुझे डस नहीं शायद तुझे मालूम नहीं कि माई एक सपेरा हूं मालूम है ना तेरे मंत्रों में इतनी ताकत है ना तेरी बीन की आवाज में इतनी शक्ति है कि मोहिनी को अपने बस में कर सके मेरी बीन की आवाज में न सही लेकिन मेरी लाठी में इतनी ताकत है कि तेरे लिए एक ही वार बहुत होगा बहुत खुरूर है ना तुझे अपनी लाठी के वार पर, मुझे अपनी फुंकार पर खुरूर है, चला अपनी लाठी की वार पुरूर स्नुछ मुझे अपनी, कि अपनी उते हे ना तुरूर से नारी ऴृूर याओ़ा जुत खॉरूर मुझे औरूरुरूर कुछ icon त 129 फॉरूर रार mod ॢहर। हाँ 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 बहुत गरूर थना तुझ है पिला ती के बाद बाद हुआ हु झाल झाम झाल पुखखगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग कब हुआ यह सब त्रिकाल रात को किसी नाग में जंगी को डस लिया इस इलाके में कौन से ऐसे नाग के इतने हिम्मत हुई जिसने त्रिकाल जैसे तपसी तांत्रिक के आदमी को डस लिया इसे किसी मामुली नाग नहीं इच्छाधारी नागिन ने कटा है लेगत त्रिकाल आपको यह कैसे पता चला किसे किसे इच्छाधारी नागिन MEMERA नाव त्रिकाल है 25 साल तपस्या की है मैंने र नागों की जातीयार उनके फ़नों से वाकिप हुँ मैं इस इलाके वं जरू इ इच्छादारी नागिन है जिसने से मारा आए मैं उस नागिन को नहीं छोड़ूंगा बंद कर अपने पीन आज का दिन तेरी जिन्दगी का आखरी दिन है मेरी ही बीन के असर से खिचके आने वाली नागिन मुझे मात की धमकी देती है मैं तेरी बीन के असर से खिचकर यहां में ही आया बलकि तुझे तेरे मंत्रों से किली जखा से बाहर लेकर आई हूँ मैंने तेरा विगाला उल्टे तुने मेरे आदमी को डसा न तेरे पास मेरे पती नागेश्वर की व मनी है। जिसे तुने अपने मंतों से कील रखा है। मैं तुझे डस कर वो मनी हासल करोगी। अच्छा। तो तूष्य नागेश्वर की पРЕ judgments कि अरे तू तो मेरे लिए वर्दान बन गराई है तू को तो वो मनी सिध़ करने का मंत्र जरूर जानती होगी के वो ढिती परताफ सिंग तौ मेरी बात मांता है आ जब तक मेरे गले में यह तावीज है और हाथ में यह बीन, तु मेरा कुछ नहीं बिगार सकती, मैं तुझे अपनी पीन से मस्त करके अपने साथ ले जाओंगा भाईया, इसके गले से वो मंत्र युक तावीज निकाल लो, बाकी इसे मैं देख लोगी मेरा नमख्वार नौकर? कौन नमख्वार नौकर? मैं उस नेक इंसान प्रताप सिंग और देवी पद्मावती का पेटा हूँ, जिनको तुने कैद कर रखा है आज तु मेरे हाथों से बच नहीं सकता आज तो वो भाग गया, लेकिन कब तक भागेगा? जिस दन मेरे पती नाकेश्वर धर्ती से बाहर आ गए, बहुत इंतरिकाल की जिंदगी का आखरे देन होगा बहन, मुझे आजी पता चला कि तुम नाकेश्वर की पत्नी हो तुम मेरे पती को कैसे जानते हो? जानता तो नहीं, लेकिन उनका जिकर सुना था जिकर सुना है? क्या वो धर्ती से बाहर आ गए है? कहा है वो? कि इस दुन्या में नहीं रहे मेरे धरम पता के हाथों तुम्हारे पती की हत्या हो गई हाँ, बहन, तुम्हारे पती को जीवंदान और अपने पता को पापसे मुक्ती दिलाने के लिए मनी का प्राप्त करना ज़रूरी है जो त्रिकाल के कबजे में है उस मनी को आज ही प्राप्त करेंगे तुम यही रहो भाया मैं मनी लेकर आती हूँ नहीं बहन वो जगा मंतरों से किली हुई है मंतरों की आग की लपट से उंचे मेरी उडान है मंतरों की लपट से लेकर आती है मेरी मणी को किसी ने छुआ है बहन आगे मत बढ़ना वही रुक जाओ बहन दो किसी तो ने रुक जाओ बहन युझ को किसी अची किसी अची अची का वही तो है बहन से अची किसी अची का अची का पड़ना मत भू है यह क्या किया बेहन जोड़ पती बता को करना चाहिए अगर एक पती बता नारी अपने पती के लिए सती हो सकते है अगर अगर इस मनी से मेरे पती को जीवनदान मिल सकता है तो मेरे पती के जीवन के लिए मेरे लाखो जीवन कुरबान यह लो मनी और जाओ सबका उद्धार करो अगर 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 वह अपने मकसद में काम्या भोही गया लेकिन मैं त्रिकाल ऐसे हार मानने वाला नहीं वो भाग कर जाएगा कहां कल नाग पंच में मनी कल ही सिद्ध होगी अपरताथ खुद मेरे पास मनी लेकर आएगा जीते रहो शाबाज शाम चलो बेटे अब इस मनी से नागेश्वर को जीवन दान दें और अपने इस कर्तव्य से मुक्ति पाएं शेरा हवन कुंड की अगनी प्रचंड करो मैं नाग भस्म यग्य करूंगा क्या नाग भस्म यग्य शुरू कर रहे हाँ और अब तक तो हवन कुंड की अगनी प्रचंड हो चुकी है नहीं ऐसा हर्गिस नहीं होना चाहिए यह बिटा यह नाग भस्म यह क्या होता है माँ दुनिया भर के नाग इस हवन कुंड में जलकर भस्म हो जाएंगे इस धर्ती से नाग जाती का नाम और निशान मिट जाएगा मिटा हम यह वह मणी लेकर फौरें उसके पास जाना चाहिए हम नाग के पुजारी है और शिर्व के भक्त हम यह सुल्म नहीं देख सकते आप मेड़ी लेकर वहाँ नहीं जाएंगे मेरा बापु बहुत बड़ा तांत्रिक है तो क्या हुआ भगवान नाम के भी कोई शक्ति है कि नाग भस्म यग्य कभी संपूर नहीं होगा कभी नहीं होगा कि तूने मेरा कोई कारे संपूर नहीं होने दिया मेरा नाम वित्रिकाल है हाँ रही मानूंगा मैं हमें नागेश्वर जी को अकेला नहीं भीजना चाहिए था उन्हें खत्रा हो सकता है मैं अपनी बापू को अच्छी तरह से जानती हूँ वो मिनी के लिए कहीं न कहीं जरूर घात लगाए बैठे होंगे हाँ बैठे और नागेश्वर भी बीन की आवाज से मस्त हुए बेना नहीं रह सकते और मैं जानती हूँ बापू की बीम की आवाज में और सुरू में बहुत चक्ती है नगीना ठीक कह रही है हमें उनका साथ देना चाहिए वो ज़्यादा दूर नहीं गया हूंगे ट्रिकाल? अप्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प् झाल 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 मनी भी मेरे पास नागेश्वर भी मेरे पास अब तो यह मनी से धोकर ही रहेगी अब मुझे अत्रिकाल दर्शी बनने से कोई नहीं रोक सकता कोई नहीं दुनिया की सबसे बड़ी ताकत मेरे पास है अब तो मुझे इस तावीज की भी कोई दुनिया त्रिकाल असली मारी मेरे पास है नागेश्वर जी अब आपको त्रिकाल से कोई खत्रा नहीं है अपने विश्च से इसके जिसम को नीला करतीजिए हुआ हाँ हुआ हाँ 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 ठाइअ है हाँ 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 भी वकूफ मैं जानता था कि तु ऐसे कोई कोई डे कछाइज जरूर चले गा लेकिन मैं मैं त्रिकाल हूँ मैंने नकली तावीज भेका था जानता है असली तावीज कहा है असली तावीज यह देख और अब मैं नागेश्वर को फसम कर दूंगा नागेश्वर को छोड़ दो तो फिर असली मणी मेरे हवाले कर दे तुम कितने ना समझ हो त्रिकाल तांत्रिक होते हुए भी तुम यह पता ना कर सके के असली मणी कौंसी है और नकली कौंसी असली मणी यह है नहीं तुम जोट बोल रहा है असली मणी यह है अगर यकीन नहीं आता तो अपनी मणी से पूछ लो के असली मणी कौंसी है गोल, गोल मनी, असली मनी कौन्सी है, गोल खड़ु गोल, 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 जड़ गोँ policeman, you अज़ घए गोल, गञ़ु ख़्व घॉख अज़ कर दोवा कर दो दो कर दो फुनसे कि अ पर दो दो चाहिस आ कर दो प्र दो चाहिस कि अ चुनसे प्रमा यह स्वेट कि प्रेदाम मां मां चुनसे टो, अ, अ, औू, ई, लो, अ. हुए और में जॉए और फिर साइब एर तर करिफ हासो कि कि खुए हासो बार और वरेए खमस दो खूआ एकर डुए ही हाँ कि एखिया, है एखिया, हाँ हुँ हं एखिया, हुँ मंस एको प्रगिया लाओ आजा मैता रेमिकाप बची आजाए हामा अरे इंड आजा प्रहुई ते या कि अतीक अछा आजाए मिलेग अवरा थूज़ा एंडर ड्याओ प्रहुट है झार झाल झाल जा जिए रवमा ड्रहुट है। झाहुआ पुरहण गयाँ हा झाहा टुरह दिए। जिए ओड़त से आहा झाध.' झाहा? जबomeण एड़ती हिए आहीं कर फाहे है प्रुब्रो को जिए जिए आग्वार दिए हैं प्रुब्रो को ऩॉफार ऑफ झाल झाल